आलो पहले पीतल नगर में किसन नाम का एक किसान रहता था. वह गाओं के एक जमिनदार के खेट पर काम करके किसी तरह अपना घर चला रहा था. पहले किसन के भी खेट थे लेकिन उसके पिता के बिमार होने के कारण उसे अपने सारे खेट बेचने पड़े. मजदूरी में मिलने वाले पैसों से पिता का इलाज कराना और घर का खर्च चलाना मुश्किल हो रहा था वो हर दिन सोचता कैसे घर की स्थिती को बेहतर किया जाए आज भी इसी सोच के साथ किसन सुबह सुबह जमिंदार के खेत पर काम करने के लिए निकला खुदाई करते समय उसकी कुदाल किसी धातों से टकराई और तेज अबाज होई किसन के मन में हुआ कि आखिर ऐसा क्या है यहां उसने तुरंत उस हिस्से को खोदा तो वहां से एक बड़ा सा पतीला निकला पतीला देखकर किसन दुखी हो गया किसन के मन में हुआ कि यह जेवरात होते तो मेरे घर की हालत थोड़ी सुधर जाती फिर किसन ने सोचा कि चलो अब खाना ही खा लेता हूँ किसन ने खाना खाने के लिए अपने हाथ की कुदाल उस पतीले में फेक दी और हाथ मूँ धोकर खाना खाने लगा खाना खत्म करने के बाद किसन अपनी कुदाल उठाने के लिए उस पतीले के पास पहुँचा वहाँ पहुचते ही किसन हैरान हो गया उस पतीले के अंदर एक नहीं बलकि बहुत सारे कुदाल थे उसे कुछ समझ नहीं आया तब ही उसने अपने पास रखे एक टोक्री को भी उस पतीले में फेक दिया वो एक टोक्री भी पतीले के अंदर जाते ही बहut सारी हो गई ये सब देखकर किसन खुश हो गया और उस जादोई पतीले को अपने साथ घर लेकर चला आया वो हर दिल उस बरतन में अपने कुछ हौजार डालता और जब वो जादा हो जाते तब उन्हें बाजार जाकर बेच आता ऐसे करते करते किसन के घर की हालत सुधरने लगी उसने इस तरह से बहुत पैसा कमाया और अपने पिता का इलाज भी कराया एक दिन किसन ने कुछ गहने खरीदे और उन्हें भी पतीले में डाल दिया वे गहने भी बहुत सारे बन गए इस तरह धीरे धीरे किसन अमीर होने लगा और उसने जमिंदार के हां मजदूरी करना भी छोड़ दिया किसन को अमीर होते देख जमिंदार मोहन को किसन पर सक हुआ वो सीधे किसन के घर पहुचा वहाँ जाकर उसे जादूई पतीले के बारे में पता चला उसने किसन से पूछा तुमने यह पतीला कब और किसके घर चुराया डर हुई आवाज में किसन बोला साहब ये पतीला मुझे खेट में खुदाई के समय मिला था मैंने किसी के घर चोरी नहीं की खेट में खुदाई की बात सुनते ही जमिंदार ने कहा यह पतीला जब मेरे खेट से मिला तो यह मेरा हुआ किसन ने जादूई पतिला ना लेकर जाने की बहुत मिन्नते की लेकिन जमिन्दार मुहन ने उसकी एक नहीं सुनी वो जबरदस्ती अपने साथ वो जादूई पतिला लेकर चला गया जमिंदार ने भी किसन की ही तरह अपने शमान डाल कर उधे बढ़ाना सुरू किया एक दिन जमिंदार ने अपने घर में मौजूद सारे गहने एक एक करके उस पतीले में डाल दिये और रातो रात बहुत अमीर हो गया एकदम से जमिंदार के अमीर होने की खबर पीतल नगर की राजा तक पहुच गई पता लगाने पर राजा को भी जादूई पतीले की जानकारी मिले फिर क्या था राजा ने तुरंट अपने लोगों को भेज कर जमिंदार के हां से वो पतीला राजमहल मंगवा लिया राजमहल में उस जादूई पतीले को देखते ही राजा ने अपने आसपास मौझूद सामान को उसमें डालना सुरू किया सामान को बढ़ता देख राजा दंग रह गया होते होते आखिर में राजा खुद उस पतीले के अंदर चला गया देखते ही देखते उस पतीले के बहुत सारे राजा निकल आए पतीले से निकला हर राजा बोलता मैं पीतल नगर का असली राजा हूँ तुम्हें इस जादोई पतीले ने बनाया है ऐसा होते होते राज सारे राजा आपस में लड़ने लगे और लड़कर मर गए लड़ाई के दारान वो जादोई पतीला भी तुट गया जादोई पतीले के कारण राजमहल में हुए इस भ्यानक लड़ाई के बारे में नगर में सब को पता चला इस बात की जानकारी मिलते ही मजदूर किशन और जमिंदार मोहन ने सोचा अच्छा हुआ हमने उस जादोई पतीले का इस्तेमाल सही से किया उस राजा ने अपनी मुर्खता के कारण अपनी जान ही खो दी कहाने से सीख, जादोई पतीले की कहाने से दो शिख मिलती है, पहले की मुर्खता का अंत बुरा ही होता है, दुसरी यह कि हर समान का इस्तिमाल शंभल कर करना चाहिए, अति हानिकारक हो सकती है